फोटो या नाम बदलने पर हट जाएगा ब्लू टिक। दिलचस्प बात यह है कि अगर यूजर्स अपनी प्रोफाइल पर फोटो या नाम बदलते हैं तो उनका ब्लू टिक हटा दिया जाएगा और फिर से वेरिफिकेशन के बाद फिर से ब्लू टिक दिया जाएगा। माना जा रहा है कि कंपनी ने ऐसे यूजर्स पर सख्ती करने के लिए इस फीचर को लॉन्च किया है, जो किसी भी विशेष कैंपेन या विरोध में प्रोफाइल फोटो और नाम बदल लेते हैं। आधिकारिक Twitter अकाउंट ने जानकारी देते हुए बताया, सब्सक्राइबर अपने हैंडल, डिस्प्ले नाम या प्रोफाइल फोटो को बदल सकेंगे, लेकिन अगर वे ऐसा करते हैं तो उनका अस्थायी रूप से ब्लू टिक हटा दिया जाएगा और उनके अकाउंट का दोबारा वेरिफिकेशन किया जाएगा। गौरतलब है कि कंपनी का टेकओवर मस्क ने पिछले महीने कर लिया था। इसके बाद से वो लगातार इसको लेकर एक्सपेरिमेंट्स कर रहे हैं। कंपनी ने Twitter ब्लू सब्सक्रिप्शन फी आठ डॉलर रखी है। हालांकि पैसे देकर ब्लू टिक मिलने से कई फर्जी अकाउंट्स को भी ब्लू टिक मिल गए थे। इससे उन अकाउंट्स के गलत ट्वीट को भी कंपनी का ट्वीट मान लिया गया और कई कंपनियों को इससे भारी नुकसान पहुंचा। इसको देखते हुए कंपनी को ब्लू सब्सक्रिप्शन फीचर रोकना पड़ा। हालांकि अब इसको नए तरीके से फिर से लॉन्च किया जा रहा है।